हेलो दोस्तों मेरा नाम है अमन और आप देख रहे हैं GK Planet तो दोस्तों आज हम जानेंगे एक छोटे से सिम कार्ट से दुनिया भर में बात कैसे कर लेते हैं आज के जमाने में स्मार्ट फोन सभी के जिन्दगी का एहम हिस्सा बन चुका है इस टेकनोलाजी यूग में स्मार्ट फोन के जरिये लोग दूर बैठे किसी से भी बात कर सकते हैं वीडियो कॉल कर सकते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि स्मार्ट फोन में रखे एक छोटे सिम के जरिये कैसे आप बात कर लेते हैं ये SIM किस तरह काम करता है तो आईए आज हम आपको बताते हैं कि कैसे आप एक छोटे से SIM कार्ट की मदद से दुनिया भर में घर बैठे बात कर लेते हैं आप जब कभी भी अपने फोन में SIM कार्ट डालते हैं तो आपकी स्क्रीन में कुछ सिगनल आने लगते हैं जिने नेटवर्क कहते हैं जब फोन में नेटवर्क आते हैं तभी हम बात भी कर पाते हैं अगर नेटवर्क नहीं आते तो कॉल डिसकनेक्ट हो जाती है अगर नेटवर्क कम होते हैं तो आवाज सहीं से नहीं आती या फिर फोन बार-बार कड़ जाता है इसके साथ ही हम बता दें कि फोन में सीम लगाने के बाद वह सीम उस कमपनी के नज़दी की टावर से कनेक्ट करता है इसका मतलब यह है कि फोन में जब सिगनल फूल होता है तब हमें पता चलता है कि सीम का कनेक्शन टावर से पूरी तरह जुड़ गया है दरसल यह टावर सेटेलाइट से जुड़े होते हैं जिसे से हम बात कर पाते हैं आपको ध्यान होगा कि कभी कभी सामने वाले का फोन ना लगने पर उनका फोन कवरेज एरिया से बाहर बताया जाता है इसका मतलब यह है कि वह वैक्ती किसी भी फोन टावर के नस्दीक नहीं है जिसके कारण आपकी कॉल उन तक नहीं पहुच पाती या कॉल पहुच भी जाती है तो आवाज सही नहीं आती या कॉल कहीं और लग जाती है सिम कार्टे कार्ट से हम कहीं भी कैसे बात कर सकते हैं इसी तरह की और जानकारी पाने के लिए सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को प्रेस करें वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ सेर करें